जान? जासा के पहली वीडियो में मैंने आपको बता है कि लाश और ग्रेटर फिल्टर किस तरह से अप्लाई करना है और इसकी फंक्शनलिटी भी आपको बताईय के उसी फंक्शनलिटी की परफार्म करने के एक और तरीका है कि आपने एक और फिल्टर अप्लाई करना है आपने मार्कस वाले कारम में जाके arrow के उपर क्लिक करना है और यहां पे number filters में जाना है और यहां पर between का जो फिल्टर है वो अप्लाई करना है आप यहां पर एक specific range के जो record है वो आपके पास show हो जाएगा between के ओपर click करना है और is greater than or equal to और is less than or equal to है और यहां पर आपने range लिखनी है कोई भी आप range लिख सकते हैं 80 और 90 के दर्मियां range लिखेंगा तो 80 और 90 के दर्मियां जो भी record है वो show हो जाएगा जहां पर 80 का भी show होगा और 90 का भी show होगा